सभी जीवित प्राणियों को जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। उसी तरह मछलियों को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। पर आपको पता है कि मछली जीवित पानी में श्वास कैसे लेते हैं? तो चलो जानते हैं। मछली के पास विशेष अंग यानी गिल्स होते हैं, जो उनके सिर के दोनों ओर पाए जाते हैं। मछली पानी में अंदर सांस लेने के लिए मुंह को खोलती है और गिल्स की तरफ पंप कर देती है। उसके बाद ये गिल्स में उस उपस्थित मेम्ब्रेन की मदद से पानी में उपस्थित ऑक्सीजन को सोख लेती मतलब सोख लेती है। तो उसके बाद गिल सूखने से पानी बाहर आ जाता है और इस तरह मछली पानी में सांस लेती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको पता चल गया होगा कि मछली पानी में कैसे सांस लेती है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो गमा हो तो लाइक करें और शेयर करें। अपने।